क्या आप भी अपनी वेबसाइट का ऐसा होम पेज बनाना चाहते हैं जैसा मेरा बना हुआ है blogging Q N A dot com पर? आप देख सकते हो, खुद जाके विजिट कर सकते हो, ये है मेरा पूरा होम पेज। या फिर आप ऐसा कोई Landing Page, ऐसा कोई सेल्स पेज बनाना चाहते हो जैसा मेरा बना हुआ है ये डील पेज वाला। मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी ये शेयर करा था, फेसबुक ग्रुप में भी ये शेयर करा था। तो टेलीग्राम ग्रुप में तो मैंने पहले ही बता दिया था कि कैसे मैंने बनाया है। तो अगर अभी तक आपने हमारा Telegram group, Telegram channel join नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। वहाँ पे कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो वहाँ पे आप पूछ सकते हो, वहाँ पे आपको ईजिली आंसर मिल जाएगा। So make sure Telegram channel को आप ज्वाइन कर लो। तो अब बात करते हैं, आपको जैसे ही पता चला कि भाई ऐसा भी बन सकता है तो आपको लगा होगा ये किसी Page Builder से बना है, या ये elementor से बना होगा, या फिर thrive architect या किसी और Page Builder से बना होगा। But the surprise thing is ये किसी भी Page Builder से नहीं बना है। नो सिंगल Page Builder. मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये बना है सिर्फ एक थीम की मदद से, और मोस्टली जो 90% काम है वो हुआ है एक प्लगइन की मदद से, जो बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अब आपको कोई भी Page Builder यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी यहाँ पर आपको Page Builder खरीदने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा प्रोफेशनल होम पेज आप बना सकते हो अपनी वेबसाइट का, वो भी बिना Page Builder के। इवन ऐसा डील पेज भी आप जाके बना सकते हो। तो यहाँ पर वीडियो लंबी होने वाली है क्योंकि मैं आपको प्रैक्टिकली एक पेज बना के दिखाऊंगा। तो blogging QnA पर नहीं, मेरी जो दूसरी वेबसाइट है मंगेश भारद्वाज डॉट कॉम, ये आप देख सकते हो, इसका होम पेज कुछ ऐसा बना हुआ है। तो अभी बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं लग रहा है, बट हम इसे बनाएंगे बिल्कुल ऐसा जैसा कि है मेरा blogging Q N A dot com वाला, और बनाने वाले हैं थीम और प्लगइन की मदद से। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो लंबी होने वाली है क्योंकि स्टेप बाय स्टेप होने वाला है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर दो, ऐसी आपको और भी अमेजिंग ट्यूटोरियल मिलते रहेंगे। और अगर आपको और ट्यूटोरियल चाहिए और आपको सीखना है कैसे हमें कस्टमाइज़ करना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, लाइक करो वीडियो को। आप लाइक करोगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आता रहूँगा। ठीक है, तो अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, यहाँ पे दो चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ हमें यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं affiliate booster theme. Affiliate booster theme एक ऐसी थीम है, अगर आप उसे यूज़ करते हो तो आपको कोई भी Page Builder की ज़रूरत नहीं है, कोई भी यहाँ पर आपको अमेज़ोन के प्लगइन की ज़रूरत नहीं है। वो एक all in one affiliate theme है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है एफिलिएट बूस्टर। तो यहाँ पर अगर आपको दिखेगा मैं अपनी वेबसाइट पे एफिलिएट बूस्टर थीम यूज़ कर रहा हूँ। सो अगर आप जनरेट प्रेस यूज़ कर रहे हो तो जनरेट प्रेस से भी आपका काम हो जाएगा, बट मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप एफिलिएट बूस्टर यूज़ करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्री वर्जन यूज़ करो, फ्री वर्जन ही काफ़ी है अगर आप पेड में नहीं जा सकते। बाकी अगर पेड लेते हो तो आपको एडवांस फीचर मिलेंगे। अब दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसकी मदद से ये ऐसे पेजेस, ये ऐसे Landing Page बने हैं, वो है एक प्लगइन जिसका नाम है गुटनबर्ग एडिटर। तो मैं प्लगइन्स में जाता हूं, आपको दिखाता हूं आपको कौन सा प्लगइन इंस्टॉल करना है, देन हम ऐसा पेज blogging QnA जैसा कस्टमाइज करने वाले हैं।
तो यहाँ पर अगर मैं आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करके दिखाऊं तो अभी आप देख सकते हो मेरी वेबसाइट पे कोई भी Page Builder, elementor या फिर thrive architect इंस्टॉल नहीं है। यहाँ पर एक plugin इंस्टॉल है, ultimate add ons for Gutenberg, यही वो plugin है जो कि आपको इंस्टॉल करना है, एक्टिवेट करना है। सीधा आप plugin में जाना, ऐड न्यू पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको सर्च कर देना ultimate add on for Gutenberg, या फिर आप सर्च कर देना Gutenberg editor, Gutenberg add ons, ठीक है। तो ये आपको सर्च करना है और आपको plugin मिल जाएगा। Plugin देख लो, ये plugin है, ये उसका सिंबल है, आपको मैंने देख लो यहाँ पर मैंने एक्टिवेट कर रखा है, इंस्टॉल कर रखा है। बस दो चीज़ें करनी है, थीम और plugin, और आपका काम हो गया। अब हम करेंगे कस्टमाइज। तो यहाँ पर ये एक पेज है, हमें पेज को कस्टमाइज करना है। तो हम जाएंगे सबसे पहले पेजेस में और यहाँ पर जो मंगेश भारद्वाज का होम पेज है, यार देखो होम पेज ये मैंने सिर्फ एफिलिएट बूस्टर से बना हुआ है, ये भी थोड़ा ठीक लग रहा है, बट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इसके साइड में ये बहुत सारा स्पेस आ रहा है, इधर भी स्पेस आ रहा है, ये स्पेस आ रहा है, और यहाँ पर भी देखो कुछ अलग मतलब कलर का कॉम्बिनेशन बढ़िया से नहीं लग रहा है। और यहाँ पर भी देखो यहाँ पर स्पेस आ रहा है, बीच में स्पेस आ रहा है, तो कुछ बहुत कुछ खास मुझे लग नहीं रहा है। बट वहीं अगर आप BloggingQnA का देखोगे बिल्कुल प्रोफेशनल लगता है, पूरे यहाँ पर पूरे उसमें कलर आ रहा है, नीचे ऐसे आ रहा है, तो ऐसे करके हम बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर हम जाएंगे पेजेस में और BloggingQnA का ये जो है होम पेज मैंने बना रखा है, इस पर करता हूँ मैं एडिट, ठीक है। अब हम सबसे पहले जो हमारा ऊपर मेन्यू है ये तो हमारा है ही, तो सबसे पहले हमें पेज की सेटिंग्स करनी है, ठीक है। तो जैसे ही आप, और ये जो पेज सेटिंग वाला है, विड्थ वाला, ये option I don't know generate press में आपको मिलता है नहीं मिलता, बट एफिलिएट बूस्टर में ये एक अमेजिंग थी, ये एक अमेजिंग फीचर है। मैं एफिलिएट बूस्टर इसलिए ही यूज़ कर रहा हूँ, पहले मैं जनरेट प्रेस यूज़ करता था, बट एफिलिएट बूस्टर में ऐसे बहुत सारे फीचर हैं जो आपको जनरेट प्रेस में नहीं मिलते हैं। तो मेरा रिकमेंडेशन तो यही है, अगर आप एफिलिएट बूस्टर यूज़ कर सकते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके ले लो, फ्री वर्जन यूज़ करो, और अगर आपको लगता है कि भाई ये बढ़िया है तो पेड वर्जन की तरफ जा सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पेज सेटिंग करने वाले हैं जिससे हमारा पेज ऐसा प्रोफेशनल बनेगा। तो जैसे ही आप एडिट पेज पे क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है पेज सेटिंग का, और यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पेज एट्रीब्यूट। इसमें आपको by default default template select होगा, आपको सिलेक्ट करना है Page Builder फुल विथ, और नीचे टेम्पलेट सेटिंग में पेज टाइटल आपका अनटिक होगा, इसे टिक करना है, एंड पेज साइड बार में नो साइड बार करके आपको करना है अपडेट। इतनी आपको पेज सेटिंग करनी है। फिर हम यहाँ पर ये जो हमारा मंगेश भारद्वाज का सबसे पहला सेक्शन, ये हम बनाने वाले हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम ऐड करेंगे यहाँ से सेक्शन। तो अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर ये जो सेक्शन है ये उसी प्लगइन का एडवांस फीचर है, ठीक है, जो आपको फ्री में मिलता है। अगर मैं ब्राउज ऑल पे आपको करके दिखाऊं तो नीचे स्क्रॉल करोगे, यहाँ से शुरू होते हैं एफिलिएट बूस्टर के सारे प्रीमियम फीचर, क्योंकि मैं affiliate booster premium theme use कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे प्रीमियम फीचर एफिलिएट बूस्टर के हैं। और उसके बाद यहाँ पर ultimate add on, Gutenberg add on के प्रीमियम फीचर यहाँ से शुरू हो जाते हैं। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले लेना है सेक्शन, ठीक है, सेक्शन ले लिया। सेक्शन लेते ही सबसे पहले हमें इसकी विड्थ सिलेक्ट करनी है। तो यहाँ पर आप आओगे, सेक्शन को सिलेक्ट करोगे, यहाँ पर आपको मिलता है ब्लॉक ऑप्शन, इस पर क्लिक करोगे, कंटेंट विड्थ में आपको फुल विड्थ सिलेक्ट करनी है और यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो आप रहने दो या फिर आप चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर इसके अंदर हमें डालने हैं दो कॉलम। तो अगर आप देखोगे मंगेश भारद्वाज पर तो ये एक कॉलम है और ये एक कॉलम है। तो सिंपली मैं जाऊंगा यहाँ से कॉलम सिलेक्ट करूंगा प्लस पे क्लिक करके, तो यहाँ पर एडवांस कॉलम इसको मैं सिलेक्ट करूंगा और यहाँ से मैं 50-50 सिलेक्ट करूंगा। और फर्स्ट कॉलम में, इधर वाले कॉलम में हमें लगानी है इमेज। तो जो इमेज मैंने लगा रखी है उस नाम से मैं इमेज को यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। आप कोई भी इमेज जो आपको अपनी वेबसाइट के हिसाब से लगा सकते हो, तो इसको मैंने लगा दिया। उसके बाद यहाँ पर हमें डालना है कंटेंट, तो यही सेम कंटेंट को मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है, इसको मैंने कर दिया यहाँ पर पेस्ट, ओके। और अब हमें यहाँ पर लगाने हैं नीचे बटन सब्सक्राइब नाउ और टेलीग्राम का, तो उसके लिए हमें फिर से कॉलम ऐड करने हैं। तो इस पर करके एंटर मारूंगा और यहाँ पर मुझे प्लस साइन दिख जाएगा और यहाँ पर मुझे सर्च करना है बटन और यहाँ पर मुझे ए बी बटन जो एफिलिएट बूस्टर का बटन है वो मुझे लगाना है। तो सिंपली मैं इसे सर्च करता हूँ, बट यहाँ पर हमें दो बटन चाहिए तो हमें उससे पहले दो कॉलम ऐड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे फिर से प्लस का साइन आएगा, यहाँ से मैं कॉलम सर्च करता हूँ, मैं नॉर्मल कॉलम सिलेक्ट करूँगा 50 50 दो, और ये जो बटन है इसमें हमारा है सब्सक्राइब करें, तो इसको मैं करता हूँ कॉपी, इसको कर देता हूँ यहाँ पर पेस्ट, ये हो गया। अब इसका मैं जो सब्सक्राइब करें पर यूट्यूब चैनल का लिंक है उसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पर आया और ये इस पर बटन को सिलेक्ट करोगे, यहाँ पर आ जाएंगी बटन सेटिंग, यहाँ पर मुझे यूआरएल पेस्ट करना है, ओपन अगर न्यू टैब में करना चाहते हो तो इसे इनेबल कर दो। और उसके बाद यहाँ पर मुझे यूट्यूब का आइकन भी लगाना है, तो यहाँ पर आपको मिलता है आइकन का ऑप्शन, यहाँ से मैं सर्च करता हूँ यूट्यूब, यूट्यूब आइकन लगा दिया। पोजीशन मुझे रखनी है राइट लेफ्ट में, और यहाँ से बटन का size small medium large extra large आप सिलेक्ट कर सकते हो। बटन विथ इसको फ्लेक्सिबल कर देना। अब इसके आप देखोगे बॉर्डर वो जो है काफ़ी शार्प है, तो मैं उन्हें थोड़ा राउंडेड कर देता हूँ। तो ये अपने हिसाब से जितना आपको करना उतना आप कर सकते हो। अलाइनमेंट में रखता हूँ सेंटर, हो गया। अब हम इसका कलर चेंज कर देते हैं, तो यूट्यूब का कलर होता है कुछ कुछ रेड, तो ये कलर मैं कर देता हूँ इसका रेड, और टेक्स्ट कलर हम कर देते हैं इसका वाइट, ठीक है। और होवर पे भी हमें यही कलर करने हैं, तो होवर पे भी एक बार हम कर देते हैं। ये हो गया हमारा वाइट, ये बैकग्राउंड हो गया रेड, इसको भी कर देते हैं रेड। अब हमें ये हो गया यूट्यूब सब्सक्राइबर का। अब हमें क्या करना है, इसको इस कॉलम में, इस वाले कॉलम में ऐड करना है। तो इसको मैं करूँगा सिलेक्ट और यहाँ से उठाया, जस्ट इस कॉलम के ऊपर डाल दिया, ये ऐड हो गया। अब ये सेम प्रोसेस को फॉलो करके आप टेलीग्राम वाला बना सकते हो, या फिर क्या करो, इस थ्री डॉट पर क्लिक करो, एक डुप्लीकेट बटन सेम बना दो एंड इसे उठा के यहाँ पे डाल दो और बाकी सारी डिटेल। अब आपको सिर्फ दो चीज़ें चेंज करनी है, इसका बटन का जो टेक्स्ट है वो चेंज कर दो, इसका जो आइकन है वो टेलीग्राम वाला लगा दो। मैंने लगा देता हूँ यहाँ पर टेलीग्राम वाला, और जो इसका लिंक है टेलीग्राम का वो कॉपी करता हूँ मैं, और टेलीग्राम वाला लिंक, और बस इसका मुझे कलर चेंज करना है। तो टेलीग्राम का कलर कुछ कुछ होता है ऐसा, तो ये हो गया। होवर पे भी हम कर देते हैं चेंज, ओके ये हो गया। अब ठीक है, इतना हो गया। अब हम अपडेट करके देखते हैं वेबसाइट में चेंज क्या आया है। तो अगर पहले देखोगे, पहले आपको ऐसा दिख रहा था, साइड में स्पेस, इधर स्पेस, ऊपर स्पेस। अब इसको मैंने कर दिया अपडेट, व्यू पेज पर क्लिक करता हूँ और देखता हूँ चेंज क्या आए हैं मेरी वेबसाइट में। तो देखते हैं, वेट करते हैं। तो ये है पूरी वेबसाइट। अब ये देखो आ गया। अब हमें इसको थोड़ा यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में आ रहा है, तो इसको इधर से थोड़ा और बढ़ाना है, इधर से बढ़ाना है और बैकग्राउंड कलर चेंज करना है। तो मैं पहले पूरे इसका सेक्शन का बैकग्राउंड कलर रख देता हूँ कुछ। आप यहाँ से ग्रेडियंट भी सिलेक्ट कर सकते हो और कलर भी। तो मैं इसको रख देता हूँ कुछ ऐसा, और थोड़ा मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पर लाइट। ये कलर मुझे लग रहा है सही, ठीक है। अब इसमें ये देखो इमेज जो है, यहाँ पर इमेज काफ़ी छोटी लग रही है, तो इमेज साइज़, इमेज को सिलेक्ट करो। यहाँ पर इमेज साइज़ को मैं कर देता हूँ फुल साइज़, ये मैंने कर दिया। और अगर मैं देखूं यहाँ पर ये इधर पूरे कॉलम की विड्थ, अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं पूरे कॉलम की विड्थ, थीम कंटेनर विड्थ, ये हमने सिलेक्ट नहीं करी थी। तो जो कॉलम ऐड करे थे, कॉलम को मैं सिलेक्ट करता हूँ। गाइस देखो यहाँ पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो पॉज कर करके देखना। और मेन बात यह है, जितना ज़्यादा आप सेटिंग को एक्सप्लोर करोगे उतना ज़्यादा क्रिएटिव पेज आप बना सकते हो। तो थीम कंटेनर को इसको करता हूँ विड्थ, इसको करता हूँ कस्टमर, और यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ वन थ्री ज़ीरो ज़ीरो और इसको करते हैं अपडेट। अब पहले पेज ऐसे था, अब हम रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं क्या चेंजेस आए हैं। तो हमने करा रिफ्रेश, होने देते हैं रिफ्रेश और देखते हैं क्या चेंजेस आते हैं वेबसाइट में। ओके, तो अब देखो, अब थोड़ा मुझे लग रहा है थोड़ा सा अच्छा। यहाँ से भी ये थीम हो गई। पहले कैसा लग रहा था, ये सिर्फ बीच में आ रहा था और साइड में स्पेस, अब पूरे में आ गया है। यहाँ पर इमेज भी आ गई है, ये भी आ गया। अब मैं आपको सिर्फ करके दिखा रहा हूँ, बाकी जितना टाइम लोगे उतना आप एक्सप्लोर करोगे, बहुत बढ़िया से आप करते जाओगे। तो ये तो हमारा हो गया टॉप का।
अब उसके बाद नीचे मंगेश भारद्वाज में आपको एक ऐसा ये लगाना है और जो हमारी लेटेस्ट पोस्ट है वो लगानी है। तो उसके लिए फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्लस का साइन करेंगे, यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे हम हेडिंग। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है एडवांस हेडिंग। अब इस पर आपको करना है, यहाँ पर आपको लिखना है जो भी आप लिखना है। जैसे मान लो मैं लिखता हूँ लेटेस्ट ब्लॉग पोस्ट, ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ बोल्ड, ओके, एंड हम इसे ऐड करेंगे, इसको हम ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये जो सेपरेटर है इसका हम थोड़ा कर देते हैं, यहाँ पर ब्लॉक में आओगे सेपरेटर, इसकी विड्थ हम थोड़ी बढ़ा देते हैं, ठीक है, ये हमने बढ़ा दी। और उसके बाद हमें क्या ऐड करनी है, ऐसी लेटेस्ट पोस्ट। तो यहाँ पे हम फिर से इतना हो गया। अब यहाँ पे अगर आप यहाँ पे चाहो तो यहाँ पे अपना डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हो, जैसे मैं लिख देता हूँ हैंड बेक्ड बेस्ट आर्टिकल्स, ठीक है, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ से जाता हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ पोस्ट, ठीक है, और ये हमारा आ गया पोस्ट ग्रिड। ये हमें सिलेक्ट करना। अब देखो हमारी यहाँ पर पोस्ट आ गई। अब यहाँ पर ब्लॉक में जाओगे तो ये आप देख सकते हो, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ऐसा आएगा। अब ऑर्डर आपको डिसेंडिंग रखना है, असेंडिंग रखना है, नंबर ऑफ कॉलम, जैसे देखो अभी यहाँ पर एक दो तीन है, तो यहाँ से अगर मैं चार कर दूंगा तो ये चार हो जाएंगे, अगर मैं दो कर दूंगा तो दो हो जाएंगे। तो तीन बेस्ट है, तीन रहने देता हूँ। पेजिनेशन आपको रखना है तो वो कर सकते हो, इक्वल हाइट। उसके बाद डिस्प्ले मैसेज ये आप रहने दो। उसके बाद नीचे आते हैं image, show feature image, feature image हमें दिखानी है, इमेज लार्ज दिखानी है, स्मॉल दिखानी है, वो साइज़ आप देख सकते हो। इमेज देखो टॉप पे दिखानी है, बैकग्राउंड दिखानी है, वो भी कर सकते हो। नीचे आता है कंटेंट। अब कंटेंट में हमें ये सारी चीज़ें, ये फालतू की चीज़ें, रीड मोर बटन, ये सब नहीं चाहिए। हमें सिंपल चाहिए जिसमें हमारी सिर्फ एक ऐसी इमेज आए और टाइटल आए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, शो टाइटल हमें रखना है, ऑथर का नाम हमें नहीं दिखाना है, ऑथर का नाम हट गया, डेट नहीं दिखानी है, डेट हट गई, कमेंट नहीं दिखाने, कमेंट हट गए, और ये जो पैराग्राफ है डिस्क्रिप्शन ये नहीं दिखाना है, ये हमारा हट गया। उसके बाद रीड मोर बटन पे आओगे तो हमें रीड मोर बटन भी नहीं दिखाना है, ये हो गया। अब टाइपोग्राफी में आते हैं तो यहाँ पर देखो ये बहुत बड़े बड़े दिख रहे हैं, तो इसे हम कर देते हैं एच थ्री से पैराग्राफ पे, ये हो गया। अब ये बहुत छोटा लग रहा है तो इसे कर देता हूँ मैं एच सिक्स या फिर एच फाइव, जो भी आपको सही लगे। उसके बाद यहाँ पे आप टाइपोग्राफी और यहाँ से और अच्छे से मैनेज कर सकते हो, ये हो गया। अब कलर देखो यहाँ पे है, पर कलर हमें रखना है बिल्कुल वाइट, ठीक है, तो मैं कलर सेलेक्ट कर देता हूँ वाइट। अब ये हो गया हमारा, और यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ अलाइन सेंटर, तो ये सारा हो गया हमारा सेंटर में। अब इसे मैं अपडेट करता हूँ और हमारी वेबसाइट पे चेंज देखते हैं, चेंज क्या है। तो इसे करते हैं हम अपडेट और ये आ गया हमारा चेंज। आप देख रहे होगे वेबसाइट कुछ कुछ blogging QnA जैसी बनती जा रही है, ठीक है।
तो ये हो गया हमारा, ठीक है। और यहाँ पर देखो ये बिल्कुल चिपका हुआ है इससे, तो इसके ऊपर हम यहाँ से इसको हम सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर देखो आपको स्पेसिंग का ऑप्शन मिलता है। स्पेसिंग आप चाहो तो स्पेसिंग ऐड कर सकते हो या फिर सिंपल क्लिक करो, यहाँ पर प्लस सिलेक्ट करो और यहाँ पे सर्च करो स्पेस और ये डाल दो, ये बीच में एक स्पेस आ गया। इसे मैं अपडेट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो ये कर दिया अपडेट और ये आप देखो ये हो गया हमारा अपडेट। अब देखो जो ऊपर का स्पेस था यहाँ से स्पेस आ गया, बट ये देखो अभी ये जो लेटेस्ट आर्टिकल है ये बहुत मतलब फैले हुए दिख रहे हैं, बट हमें चाहिए कि भाई हमारा ऐसा आए जैसा हमारा blogging QnA का सेंटर में। तो उसके लिए हमें इसे फिर से सेक्शन में ऐड करके उसकी विड्थ डिफाइन करनी पड़ेगी। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो लेटेस्ट ब्लॉग है इससे ऊपर फिर से मैं सर्च करता हूँ सेक्शन, सारा कमाल है उस प्लगइन का। सेक्शन मैंने सर्च करा, यहाँ पर कंटेंट विथ फुट फुल डाली, फुल विड्थ, और यहाँ से सिलेक्ट कर दी वन थ्री ज़ीरो ज़ीरो। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। अब क्या करना है, ये जो दोनों बॉक्स हैं इन्हें उठा के हमें डालना है इसमें। तो हेडिंग को भी मैं उठा के डाल देता हूँ, सेक्शन में डाल दिया। अब ये वाला जो था इसको भी उठा के डाल देता हूँ मैं सेक्शन में। ओके, तो इसको भी उठा के मैं डाल देता हूँ सेक्शन में। ये आ गया सेक्शन में। अब इसको यहाँ से ये कर देते हैं हम डिलीट, और ये भी कर देते हैं डिलीट। अब अपडेट करता हूँ। अभी देखो अभी कैसे थे सारे में बहुत फैले फैले फुल, ये फुल विड्थ में आ रहे थे। अब मैं करता हूँ इसको रिफ्रेश और देखते हैं हमारी विड्थ कम हुई या नहीं। तो हम देखते हैं विड्थ रिफ्रेश होने देते हैं। तो यहाँ पर हम देख लेंगे, ये देखो विड्थ हो गई बिल्कुल कम, ठीक है। अब थोड़ा और प्रोफेशनल लग रहा है। अगर आपको और कम करनी है तो यहाँ से सिंपल ये जो सेक्शन है यहाँ पर देखो तेरह सौ है, इसे मैं कर देता हूँ ग्यारह सौ, ठीक है। अपडेट करा और यहाँ पर कर दिया मैंने इसे ग्यारह सौ। अब देखो और कम हो जाएगा और अच्छा दिखेगा हमें, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो और कम हो गया। अब यहाँ पे गैप दिख रहा है तो अगेन वही स्पेस लगा के आपको कर देना है। उसके बाद नीचे एक बटन है व्यू ऑल पोस्ट, ठीक है। तो इसका लिंक मैं कॉपी कर लेता हूँ और सिंपली यहाँ पे आना है और यहाँ पे इसी में सेक्शन के अंदर ऐड करना। सेक्शन के अंदर मैं ऐड करता हूँ बटन, तो फिर से ए बी बटन और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ व्यू और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ व्यू ऑल पोस्ट, ठीक है। अभी ये साइड में दिख रहा है, इसको बोल्ड कर देता हूँ। तो यहाँ से हम सेटिंग करेंगे। सबसे पहले मैं लिंक डाल देता हूँ, उसके बाद एक आइकन अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहो तो नहीं लगा सकते, टोटली आपकी चॉइस है। ये लगा देता हूँ मैं। बटन हम रखते हैं मीडियम, नहीं स्मॉल ही मुझे सही लग रहा है, और इसको कर देते हैं फ्लेक्सिबल, राउंडेड कर देते हैं इसके यहाँ से ये, और अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर। हो गया बढ़िया से। अब कलर चाहो तो कलर आप चेंज कर सकते हो, तो मैं कलर फॉर एग्जांपल ये वाला रख देता हूँ, ठीक है, ओके। और टेक्स्ट को हम रख देते हैं वाइट, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब इसे कर देता हूँ अपडेट, तो ये भी आ गया। अब हमें दिखाना है कि भाई हमें बेस्ट होस्टिंग भी लोगों को गाइड करनी है। तो अगर आप देखोगे blogging QnA पर ये है, फिर ये है एक ऑथर बॉक्स, ये भी आपको ऐसे ही, ये ऑथर बॉक्स मैंने कैसे ऐड करा है, सेम वैसे ही एक ये सेक्शन लगाया, एक सेक्शन ऐड करा, सबसे पहले ये वाला सेक्शन, उसकी फुल विथ रख दी, उसके बाद उसके अंदर एक कॉलम ऐड करा, कॉलम के अंदर मैंने एक तरफ लगाई इमेज, एक तरफ लगाया मैंने कंटेंट, उसके नीचे मैंने लगाया बटन। जैसे कि मैंने आपको ये वाला ऊपर वाला करके दिखाया था ना, ये वाला सेक्शन लगाया, उसके अंदर कॉलम, एक कॉलम में इमेज, एक कॉलम में कंटेंट और नीचे बटन। ऐसे ही मैंने ये ऑथर बॉक्स लगाया। अब जैसे ये था resources we use and recommend, तो ये भी हम लगा के दिखाता हूँ मैं आपको। तो जैसे मंगेश भारद्वाज में ये है best web hosting for beginner, तो मैं क्या करूँगा, ये वाला जो सेक्शन है पूरे सेक्शन को एक बार कॉपी कर लेता हूँ, बार बार मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डुप्लीकेट करते हैं हम इसका, ठीक है। अब इसका थोड़ा कलर, अब देखो सेम कलर हो जाएगा, ऊपर वाला बीच में भी वाइट नीचे भी वाइट, तो अच्छा नहीं लगेगा। तो मैं इसको सेक्शन का पूरा बैकग्राउंड कलर ही चेंज कर देता हूँ और यहाँ से सिलेक्ट करते हैं ग्रेडियंट, और ये वाला कलर हम रखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मुझे रखना है बेस्ट वेब होस्टिंग। अब ये जो है ये हमें चाहिए नहीं, तो इसको कर देता हूँ मैं रिमूव, ठीक है। इसको भी यहाँ से कर देता हूँ रिमूव, और बटन भी हमें नहीं चाहिए। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर हमें चाहिए तीन कॉलम, तो मैं क्या करूँगा, फिर से यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर मुझे मिलेगा एडवांस कॉलम। हमें कॉलम चाहिए तीन जो कि इक्वल में हो, तो ये वाला कॉलम सिंपली इस कॉलम को मैं सर्च करूँ, इस कॉलम को मैं सिलेक्ट करूँगा। अब यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हमें लगानी है इमेज, फिर थोड़ा सा कंटेंट और फिर बटन, ठीक है। तो यहाँ पे गया मैं, सबसे पहले मैंने लगाई इमेज, और इमेज सबसे पहले है होस्टिंगर की, तो मैं लगा देता हूँ होस्टिंगर की इमेज। ओके, तो ये आ गई होस्टिंगर की इमेज हमारी आ गई। उसके बाद इस वाले बॉक्स में हम लगा देते हैं कौन सी इमेज है, ब्लू होस्ट की, और तीसरी है ए टू की। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ ब्लू होस्ट, ठीक है। ओके, ब्लू होस्ट हो गया। तीसरे में हमें लगानी है ए टू होस्टिंग की। तो ऐसे ही आपको गाइस, मैं बार बार बोल रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पर मेन मेन करके दिखा रहा हूँ कि कैसे आप कस्टमाइज वेट ये सारी चीज़ें कर सकते हो। बाकी जितना आप एक्सप्लोर करोगे उतना बढ़िया आप पेज बना सकते हो। ये हो गया। अब इसके नीचे हमें ऐड करना है थोड़ा सा कंटेंट, तो सेम कंटेंट मैं यहाँ से कर देता हूँ कॉपी, और इसको यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट, इसको कर देता हूँ मिडल में, और ब्लू होस्ट का भी ये कॉपी मैं कर देता हूँ, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ब्लू होस्ट वाले में, इसको कर देते हैं सेंटर। ऐसे ही मैं होस्टिंगर का, इसके ऊपर आप हेडिंग देख रहे हो तो हेडिंग भी आप इजीली लगा सकते हो। सिंपली प्लस के साइन पे क्लिक करो, और यहाँ से हेडिंग सिलेक्ट करो और हेडिंग डाल दो। तो मैं अभी हेडिंग नहीं डाल रहा हूँ, तो ये हो गया। अब मुझे लगाना है नीचे बटन, तो फिर से यहाँ पर आप देखोगे इस पर करके एंटर मारोगे, नीचे दिखेगा प्लस का साइन, और यहाँ से फिर से आपको सिलेक्ट करना है बटन। बटन में अगेन वही सारी चीज़ें जो मैंने आपको ऊपर बताई, एक्टिवेट दिस डील, इसका मैं यहाँ पे एक्टिवेट दिस डील इसको कर देता हूँ ये, और बटन में मैं डाल देता हूँ लिंक, और यहाँ पर आइकन अगर आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं लगाना चाहो तो नहीं लगा सकते हो, टोटली आपकी कॉल है, ठीक है। और इसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे सेंटर, बॉर्डर कर देते हैं ऐसे, ओके। अब यहाँ पर इसको मैं सेम क्या करूँगा, डुप्लीकेट कर दूँगा। डुप्लीकेट करा और उठा के मैंने डाल दिया यहाँ पे, ठीक है। फिर इसको एक बार और डुप्लीकेट करते हैं और इसको उठा के मैंने डाल दिया, ओके, यहाँ पे नीचे आ गया, कोई नहीं, इसको हम उठा के डाल देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब मुझे बस सिर्फ लिंक चेंज करने हैं, तो मैं अब कॉपी करूँगा ब्लू होस्ट वाला, इसमें आया मैं और ये ब्लू होस्ट वाला यहाँ पे चेंज करा। उसके बाद मैं आया ए टू होस्टिंग, इसको कॉपी करा, ए टू होस्टिंग को यहाँ पे कर दिया। अब गाइज देखो, इतनी मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, इतनी लंबी वीडियो बना रहा हूँ, तो वीडियो को लाइक कर दो यार। आप लाइक करोगे तो ऐसी और भी वीडियो लेके आऊँगा जिनमें आपको बहुत ज़्यादा कहीं पे भी पे करने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आप डिज़ाइनिंग वगैरह सीख सकते हो। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब हम इसे करते हैं अपडेट और देखते हैं चेंज क्या आया है हमारी वेबसाइट में। तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो यार, काफ़ी देर से वीडियो बना रहा हूँ तो मेक श्योर वीडियो को लाइक करो। पसीने पसीने हो रहे हैं तो यार लाइक तो बनता है, छोटा सा अप्रिशिएशन। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ये हो गया। अब देखो ये बिल्कुल चिपका चिपका लग रहा है, तो हमने यहाँ पर क्या नहीं करा, इसकी विड्थ सिलेक्ट नहीं करी। तो फिर से कॉलम को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पर देखो विड्थ, कंटेंट विड्थ, इसे हमें करना है कस्टम, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसको तेरह सौ, ठीक है। अब देखते हैं तेरह सौ अपडेट करा और इसको करता हूँ मैं रिफ्रेश, ओके। अब देखते हैं हमारा विड्थ कैसा हुआ है, तो इसको रिफ्रेश होने देते हैं, ओके। तो यहाँ पर देखो अब थोड़ा अलग अलग हो गया, बट ये इधर उधर दिख रहे हैं, तो आई थिंक इसको हमने सेंटर में नहीं करा। इमेज को कर देता हूँ सेंटर, इस इमेज को भी कर देता हूँ मैं सेंटर, इस इमेज को भी कर देता हूँ मैं सेंटर, ठीक है। ये हो गया। अब गाइज यहाँ पर देखो ये तीनों एक जैसे से लग रहे हैं, थोड़े अलग अलग नहीं दिख रहे, तो हम इनका कलर चेंज कर देंगे। अब क्या करूँगा मैं, एक एक कॉलम को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखना, कहीं पर भी दिक्कत आ रही है तो पॉज कर लेना। मैंने अब क्या करा, सिर्फ इस कॉलम को सिलेक्ट करा है और यहाँ पर मैं जाऊँगा तो इसका स्पेसिंग, स्पेसिंग में मुझे इसके यहाँ पर बीच में, इनके बीच में यहाँ पर स्पेस लाना है। तो उसके लिए यहाँ पर देखो ये वाला है, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ ट्वेंटी। तो यहाँ पर देखो मार्जिन है, मार्जिन में यहाँ पर मैं डाल देता हूँ इसके इधर ट्वेंटी, ठीक है।
इसमें यहाँ पर डाल देता हूँ ट्वेंटी। ये देखो बीच में गैप बन गया। अब इसका मुझे कलर भी, बैकग्राउंड कलर मैं बिल्कुल रख देता हूँ इसका वाइट, ताकि ये अलग से दिखे। आप अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद बॉर्डर देखो बिल्कुल शार्प है, तो बॉर्डर इसके कर देता हूँ मैं इतने, ठीक है। तो वही सेम चीज़ मुझे इस कॉलम में भी करनी है, इसमें भी करनी है। तो मार्जिन में आके मुझे यहाँ पर मार्जिन लगाना है बीस। तो सेम फिर से मैंने इस कॉलम को सिलेक्ट करा, स्पेसिंग में आया, मार्जिन में आया, इस तरफ लगा दिया बीस। और अगर आप नीचे भी थोड़ा ऐड कर दो ताकि मोबाइल में भी अच्छे से दिखे, तो मोबाइल में नीचे भी बीस कर दिया। इसमें मैं करना भूल गया था, तो इसमें आता हूँ मार्जिन, इसमें नीचे कर देता हूँ मैं नीचे वाले में बीस, ठीक है। इसमें फिर से आते हैं स्पेसिंग, और अब करते हैं बैकग्राउंड, हमें करना है कलर, ओके कलर अब वाइट, ठीक है, ये हो गया। अब सेम इस वाले में भी करना है, इसका हमने बॉर्डर नहीं करा, तो बॉर्डर आते हैं एक दो तीन चार पाँच, सेम इसमें भी आएंगे स्पेसिंग, नीचे हमें करेंगे बीस और साइड में भी हम करेंगे बीस, ठीक है। बैकग्राउंड कलर हम करते हैं कलर, जो भी कलर चाहो, ग्रेडियंट चाहो, वो सब आप कर सकते हो। ये हो गया हमारा। अब करते हैं इसे अपडेट। अब देखते हैं अब थोड़ा हमारा अलग दिखेगा और, और थोड़ा प्रोफेशनल दिखेगा। अगर आप देखोगे तो इसमें मैंने यही करा हुआ है, तो इसको करता हूँ मैं फिर से रिफ्रेश, ठीक है, ओके, रिफ्रेश करते हैं। ये देखो ये हो गया हमारा लेटेस्ट पोस्ट और ये हो गया हमारा, ये देखो अब थोड़ा हमें और अच्छा सा दिख रहा है, सही है ना। अब हमें थोड़ा अच्छा सा दिख रहा है। पहले देखो, पहले ऐसा था कुछ समझ में भी नहीं आ रहा था, अब थोड़ा अच्छा दिख रहा है, खिल के आ रहा और भी। तो ये मैं आपको पूरा समझा रहा हूँ, इतनी I think आपको मोटा मोटा समझ में आ गया होगा कैसे क्या करना है। मैंने सेक्शन ऐड करने बता दिए, मेन खेल है यहाँ पे सेक्शन का, कॉलम का और विड्थ का। तो यही सारी चीज़ों के साथ आपको खेलना और अट्रैक्टिव आप अपना होम पेज बना सकते हो। अब ये हो गया हमारा पूरा पेज तैयार। बट अगर मैं आपको दिखाऊँ, अब लोगों को दिक्कत क्या आती है, अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ मंगेश भारद्वाज, मैं यहाँ पर लॉग इन करता हूँ, बहुत से लोगों को दिक्कत आती है भाई मेरा जो होम पेज है वो ऐसा आ रहा है, मेरे को ऐसा कस्टम होम पेज चाहिए, तो उसकी सेटिंग कहाँ से होती है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो लोगों को नहीं पता। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमने यहाँ पर एक पेज बनाया है, ठीक है। तो मैं आपको वर्डप्रेस में जाके दिखाता हूँ, ये जो हमारा फ्रंट का पेज है इसका नाम क्या है, ठीक है। पहले हम इसका नाम देखेंगे। तो गाइज I think overall आपको क्लियर हो गया होगा, बाकी सारा वैसे ही है जैसे Page Builder से डिज़ाइन करते हैं। तो हमारा ये नाम है यहाँ पर होम। तो अब आपको क्या करना है, बाय डिफ़ॉल्ट आपका ऐसा होगा, तो आपको क्या करना है, जाना है वर्डप्रेस में, यहाँ से जाना है अपीयरेंस में, यहाँ से जाना है कस्टमाइज में, और यहाँ पर जो होम पेज की सेटिंग है वो आपको चेंज करनी है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे home page setting by default, default आपका ये सिलेक्ट रहता है योर लेटेस्ट पोस्ट। तो आपको क्या करना है, अ स्टैटिक पेज, और यहाँ पर जो पेज आपने बनाया है, हमने बनाया था होम पेज के नाम से, तो होम पेज सिलेक्ट कर देना एंड ये, और कर देते हैं इसे पब्लिश।
ठीक है, ये कर दिया हमने पब्लिश। अब हम इसे करते हैं रिफ्रेश और देखो हमारा होम पेज जो हमने डिज़ाइन करा था वो वाला आ जाएगा। देखो आ गया ना। अब कोई भी मंगेश भारद्वाज विजिट करेगा तो ऐसा आएगा। तो ये थी पूरी वीडियो गाइज। अगर और भी कुछ कस्टमाइजेशन से रिलेटेड चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, उसके ऊपर भी वीडियो आप लोगों के लिए आ जाएगी। एंड मेक श्योर वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना। एंड मैं मिलता हूँ एक और नई और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have fun.